एक्ट्रस अनुस्का सर्मा दुबई से लोटने के बाद बैक टू बैक अपने कमर्शल सूट में वीजी है और अक्सर अपनी प्रेगनेंसी लुक के साथ पैपराजी के कैमेरे में स्पोर्ट हुई है अनुस्का सर्मा बेबी बंप के साथ कलरफूल ड्रेशिस में बहुत खुपसुरत लग रही थी और उनकी बेबी बंप की फैशन लुक लोगों को अपनी और खिशती है अनुस्का सर्मा ने अपने प्रेगनेंसी की अनाउंस्मेंट इस साल के अगस में की थी और ये कपल अपने पहले बीबी को जनवरी में एक्सपेक्ट कर रहा है अनुस्का सर्मा ने टाइमस ओफ इंडिया के इंटर्वियो के दौरन अपने नीजी जीवन से जुड़ी बातों पर चचा की थी और कहा था मैं मा बनने के तुरंत बाद ही सुटिंग सैट पर वापसी करूँगी मैं ये सुनस्चीत करूगी कि ऐसा लाइफ सिस्टम में बना कर तयार हो जाए जिससे मैं अपने बच्चे घर और काम के बिज पूरा बैलेंस बना सकूँ मैं जब तक जीवित रहूँगी काम करती रहूँगी क्योंकि एक्टिंग से मुझे वास्तों में बहुत कुशी मिलती है अनुष्का सर्मा खुद भी मा बनने को लेकर काफी एक्साइटन नजरा रही है और वे जीवन को भी अभी से एक अलग द्रश्टिकों से देखने लगी है इस पेंडमिक के दोरान शूटिंग करने के लिए एक्टिस ने कहा था कि मुझे यह सुनिश्चित करना था कि सूटिंग के लिए सेट एक सुरक्सित जगा होगी क्योंकि मैं महामारी के दौरान शूटिंग कर रही थी हलाकि मैं फिर से सूटिंग के लिए उत्साई थी मैं अभी सावधान थी कि सभी सावधानी बढ़ती जा रही थी मुझे सूट करने के लिए सभी आवश्यक चर्नों का पालन करने के लिए मैं आप सब की आभारी हूँ वाइरस यहां अभी रहने वाला है और हमें न्यू नॉर्मल को गले लगाना है और कोरोना वाइरस से सकती से सावधान रहना है जो की मैंने किया है अनुसका सर्मा की तरह कई सारी एक्ट्रेसिस अपने pregnancy के दोरान काम करके अपने आपको व्यस्त रखा है और उसका सबसे ताजा उदारन करीना कपुर खान है जिनोंने आमेर खान के साथ मूवी लाल सिंग चड़ा की शूटिंग हाल ही में खतम की है अगर आप online खरीदी करते हो तो हमारी description में दी गई लिंक्स को क्लिक करके जरू shopping कीजिए अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो ऐसा ही नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाओ तकि नए वीडियो की notification आपको मिलती रहे